आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं Usman Saifi. दोस्तों, अभी हाल ही में एक मूवी आई है भोकाल। भोकाल का पहला पार्ट पहले ही आ चुका है और दूसरा पार्ट अभी आया भोकाल टू। आपने देखी होगी। जब मैं इस मूवी को पहला पार्ट भी मैंने देखा, दूसरा भी मैंने देखा, फिल्म देख रहा था तो मुझे एक कैरेक्टर देख के बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। मैं ये बार बार सोच रहा था कि ये मरता क्यों नहीं है। दरअसल वो एक्टिंग जो कर रहा है बंदा, क्या ज़बरदस्त एक्टिंग की है। आपने ये फिल्म नहीं देखी है तो आपको ज़रूर देखनी चाहिए। इस फिल्म में चार पांच ऐसे किरदार हैं जो जिन्हें कभी भी भुलाया नहीं जा सकता। मेरे बराबर में जो शख्सियत बैठी हुई हैं, आज इन्होंने मुझे मिलने का जो एक अवसर दिया है, आप पहचान गए होंगे कि उन चार पांच करेक्टर जो भी बहुत मशहूर हुए हैं उनमें से एक आप हैं। कुछ लोग जो नहीं जानते हैं मैं उनके लिए बता देता हूँ। उस फिल्म में इनको पिंटू डेढ़ा के नाम से जानते हैं, डेढा brother, और रियल में इनका नाम है Pradeep Nagar. अगर हम इनके करियर की शुरुआत की बात करें तो लगभग सावधान इंडिया में 200 से ज़्यादा इन्होंने शो किए हैं। फिल्म हाईवे आई थी, उसमें भी अपना रोल किया था। और आज करोड़ों लोग, करोड़ों भारतीय या फिर विदेशों की हम बात करें, क्योंकि ओटीटी पूरी दुनिया में सब जगह चलता है, कौन व्यक्ति है जो इनको नहीं जानता है? तो हम आज इनसे इनके करियर के बारे में बात करेंगे, कहाँ से निकले, कैसे पहुँचे, और ये जो रोल इन्होंने अदा किया है, इसे जो जिया है, जिसको लेकर मेरा जैसा आदमी भी ये कह रहा है कि ये मरता क्यों नहीं। <laughs> तो आज इनसे बात करते हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त एंड हेलो एवरीवन। जी सर, आदेश करिए।
सर, एक तो छोटा सा परिचय कि आप का पूरा नाम, कहाँ से हैं आप और कैसे, मतलब यहाँ, मतलब जो आज आपने जो ये एक मुकाम हासिल किया है, कौन है जो नहीं जानता आपको?
मेरा
ये जो आपने पिंटू डेढ़ा वाला रोल किया है, हम उस पर बात करेंगे, तो पहले छोटा सा परिचय।
आ, आ, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया इतनी मोहब्बत के लिए, इतने प्यार के लिए, आपका बहुत बहुत आभार। Thank you so much इतनी मोहब्बत के लिए भाई। और नमस्कार दोस्तों, मैं अभिनेता Pradeep Nagar. और सवाल, एक सवाल में इन्होंने कई कई सवाल दाग दिए हैं, तो एक एक करके जवाब देते हैं। कहाँ से उत्पत्ति हुई?
हाँ।
तो एक ग्रेटर नोएडा में एक गांव है Sadullapur, वहाँ का रहने वाला हूँ। सो बचपन में ही फिल्मों की तरफ रुख रहा। एक मेरे मित्र हैं सचिन, जिन्होंने मुझे फिल्में दिखानी चालू करी। तो पहले तो हम जाते थे दादरी, आसपास का एक कस्बा है, तो वहाँ जाते थे, पैसे नहीं भी होते थे तो जाते थे और पोस्टर देख के आ जाते थे, पोस्टर छुटा के अपना घर आके लगा देते थे। फिर धीरे धीरे कुछ इधर से करके, कुछ पिताजी की जेब से चोरी करी, इधर से मिला। उनके पिताजी मतलब सरकारी जॉब थी उनकी, तो उनके पास पैसा था, तो वो कहीं से अपना कुछ जुगाड़ करते थे स्कूल के स्कूली दिनों में, तो जुगाड़ करके आते थे और फिर पिक्चर दिखाने के लिए जाते थे। तो बेसिकली मेरे बड़े भाई के मित्र थे, पर लेकिन एक दिन मुझे मौका मिला उनके साथ जाने का और पिक्चर देखने का। तो वो <clears throat> जाते जाते भी ना उसने ऐसा भयंकर चित्र खींच दिया मेरे सामने पिक्चर का कि यार पर्दा है और इतना बड़ा होगा, इतना बड़ा दिखेगा, गोली चलेंगी और गोली लग भी सकती है, बचना पड़ेगा। मैंने कहा नहीं यार मुझे नहीं देखनी पिक्चर भाई, ऐसे नहीं देखनी, नहीं नहीं घोड़े आते हैं वो चढ़ेंगे, कोई नहीं मैं हूँ तेरे साथ, मैं बचा लूँगा, कर लूँगा, तो चलते हैं देखते हैं। तो बड़ा डरा हुआ था सहमा, जब टिकट लेके हम लोग पहुँचे, पिक्चर देखी, तो पहली बार जब देखा, उफ, इतना बड़ा <clears throat> मतलब आदमी भी दिखता है किसी पर्दे पे, साउंड और म्यूज़िक, जो गोलियां धाए धाए चल रही है, तो मैं देख रहा हूँ कि यार गोली तो पर्दे पे ही किधर जा रही है, क्या हो रहा है। तो वो जो एक जो मेरा एक्सपीरियंस था वो मैं भुला नहीं पाया। बल्कि हम करते ये थे कि मेरा दादरी से हम लोग ट्रेन पकड़ते थे, तो वहाँ से मारीपत रेलवे स्टेशन पड़ता है, मेरा जो गांव का स्टेशन है, तो वहाँ आके तो स्कूल बंक करके जाते थे। तो बारह से तीन होता था, स्कूल चार बजे तक चलता था, तो अगर पहले आ गए तो आके जो पिक्चर में एक्शन थे उनको आके खेतों में करते थे।
अच्छा।
तो एक बार हुआ यूँ कि खेत में सरसों थी, हम लोग एक्शन कर रहे थे एक बाग में जाके, तो उनकी फसल का इतना नुकसान कर दिया कि वो किसान पीछे से चिल्ला रहा कि अच्छा मैं ये वो फलाना ढिकना, तो भागे वहाँ से बैग उठा के और घर पहुँचे।
हाँ।
तो ऐसे तो फिल्मों का चस्का लगा। बल्कि सबसे अच्छी बात कहूँ या बड़ा अचरज हुआ, भी मैं किसी और इंटरव्यू में बैठा था तो बात कर रहा था कि लोगों के जो खेलने के होते हैं वो कंचे, लैटू या कुछ वैसी खो खो या वैसे कुछ खेल होते थे मेरे आसपास जिस परिवेश में मैं बड़ा हुआ हूँ।
हम्म। हम्म। जी।
बट मेरा खेल कुछ अजीब था, मेरा और उस मेरे मित्र सचिन का। हम लोग उसकी एक छत थी कच्ची, तो वहाँ जाते थे, ईंटों को इकट्ठा करते थे, ईंटों को इकट्ठा करके सिनेमा बनाते थे कि ये हरी पैलेस है, ये रामा है, ये पायल है, तो ये है।
हम्म। अच्छा।
और वहाँ पे जाके पब्लिक का एक छोटी सी गाड़ी बनाते थे, उसमें बजरी डालते थे, मतलब रोड़ी जो होती है, छोटे छोटे पत्थर जो होते हैं वो डालते थे, लेके जाते थे।
हम्म।
तो हम लोग देख लेते थे कि कौन सी पिक्चर हिट जा रही है, वही उतनी रोड़ियाँ उसमें डाल देते थे कि यार ये तेरी वाली पिक्चर तो मतलब मृत्युदाता तो सुपर हिट चल रही है यार, जुड़वा भी सुपर हिट चल रही है, जिसकी कम थी उसमें से बजरी वो रोड़ियाँ निकाल लेते थे।
हम्म। हाँ। हम्म।
खेल होता था तो नीचे से उनका भाई है राज सिंह, भैया सिनेमा हाउसफुल हो गया, सब कुछ हो गया, हो तो नीचे आ जाओ, काम वाम कर लो, कुछ पढ़ाई कर लो।
<laughs>
तो ये वाकया मुझे याद आता है और उस आदमी का मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिसने सिनेमा दिखाया मुझे पहली बार, और मैं ज़िंदगी भर उसका एहसान रहेगा उस व्यक्ति का।
हम्म। उस उस फिल्म उस फिल्म का नाम याद है आपको, कौन सी?
पहली फिल्म मेरी जुड़वा थी जो उसने दिखाई, उसके बाद तो फिर हमने बहुत फिल्में साथ में देखी, बहुत आना जाना रहा उन दिनों।
हाँ।
तो ऐसे तो फिल्म के प्रति प्यार बढ़ा।
जी।
फिल्म के प्रति जाने का जो जो स्टेप लिया, तो हाई स्कूल में जब मैं दूसरी मर्तबा फेल हुआ तो पिताजी उन दिनों जो रिजल्ट आउट होते थे वो पेपर में आउट होते थे, तो पेपर लेके आए, फेंका, बोले कि यार मुझे तो दिखाई नहीं दे, तो अपना रोल नंबर देख ले इसमें।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
बोले कि जी, तो मायूस होके बैठे, हाँ मायूस होके बैठे और उन्होंने उन्होंने बोलना चालू किया कि कि यार जो दूसरा वाला है बेटा वो तो पढ़ता ही नहीं, तो उससे थोड़ी सी उम्मीद थी, मुझसे मोहब्बत, बेइंतहा मोहब्बत थी।
अखबार में आया कर अखबार में आया करता था रिजल्ट पहले। हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा।
मेरी जोड़ी अनुपम खेर और शाहरुख खान वाली है, डी डी एल जे वाले जो बाप बेटे हैं, तो उनकी मोहब्बत बहुत ज़्यादा, वो सब मैं जिक्र करूँगा।
हम्म। हम्म।
बट उस आदमी ने आके बैठा और बैठ के जो पिताजी की आंखें नम हुई और धीरे धीरे आंसू टपकना चालू हुए, तो मैं वहाँ से छोड़ के आउट हो गया बाहर।
हम्म।
तो मेरा एक दोस्त है, दोस्त कह लो, बड़ा भाई कह लो, या मतलब हर तरीके से जो मेरे बैक में है, डॉक्टर रणवीर सिंह जो प्रोफेसर हैं हिस्ट्री के, आजकल रुड़की में हैं पोस्टेड।
हम्म। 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 अच्छा।
तो उन्होंने उनसे जाके मिला, उनसे मैंने बोला कि मुझे ना ज़िंदगी में हिंदुस्तान का सबसे बड़ा काम करना है, सबसे बड़ा आदमी बनना है, तो क्या होता है सबसे बड़ा जिसकी तैयारी करी जाए, क्या चीज़ होती है।
हम्म।
तो उन दिनों वो भी सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे थे। तो दो तीन दोस्त हैं मेरे जिनके साथ हम चर्चा करते थे, अजीत है, मोहित है, राजकुमार जी हैं, मेरे चाचा हैं।
हम्म।
तो रणवीर ने बोला कि यार ये ना सिविल सर्विस बड़ी होती है, तो इसकी तैयारी शुरू कर।
अच्छा।
ठीक है, लग गए। तो उन्होंने बताया ऐसे ऐसे होता है, पहले हाई स्कूल करते हैं अच्छे से, फिर इंटर करते हैं और फिर तैयारी में लगते हैं।
हम्म।
तो उन्होंने एक लाइब्रेरी ज्वाइन कराई मुझे गाज़ियाबाद ले जाके, और बोला कि जब तक तेरा मन लगे तब तक पढ़, उसके बाद ये ले पचास रुपये, ना मन करे तो दस रुपये का टिकट आता है, जाके पिक्चर देख लेना, पाँच दिन के लिए तो है पैसे।
हम्म।
तो मैं उनके जाने का इंतजार कर रहा, वो गए, मैं सीधा सिनेमा पे, तो पिक्चर देखी।
अच्छा।
फिर धीरे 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 वहाँ लाइब्रेरी की आदत पड़ी।
हम्म।
तो मन कचोट रहा था कहीं अंदर ना
कि कुछ अधूरा है।
कि जो चाहिए वो नहीं यार, डिसीजन तो ले लिया बड़ा बनना है, बट मन उतना नहीं लग रहा था, फिर भी पढ़ रहे थे क्योंकि करना है।
हम्म।
तो हाई स्कूल पास करी अच्छे नंबरों से।
हम्म।
उसके बाद भी जो लोग रहते थे वहाँ लाइब्रेरी में, उनसे मैंने चर्चा करी कि यार एक बात बताओ, तुम कितने कितने I S P C S के नाम जानते हो? तो बोला दो तीन लोग हैं यार।
हम्म।
और हीरो के कितने नाम नाम जानते हो? धर्मेंद्र, जितेंद्र, अमिताभ बच्चन, राजेश खन्ना, ये वो फलाना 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 फलाना। तो यार पैसा, दौलत, नाम सब इनके पास है, तो फिर तो एक्टर बड़े होते हैं।
हम्म। अब हीरो बनना। हाँ।
तो रात भर बात घूमती रही, करते रहा। तो मैं अगले दिन डिसीजन पे आ गया यार कि एक्टर बनते हैं बाप।
हम्म।
अब एक्टर कैसे बनते हैं फिर दुविधा।
हाँ।
एक्टर बनते कैसे हैं, कहाँ बने, आसपास कोई गाइड करने वाला भी नहीं था।
हम्म।
तो उन दिनों एक इंटरव्यू आया इरफान खान साहब का द हिंदू न्यूज़पेपर में, उसमें जिक्र था उनका कि उन्होंने ये ये सफलताएं हासिल की हैं और उन्होंने जो शिक्षा ली थी वो राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय में ली है, दिल्ली मंडी हाउस में कोई जगह है।
हम्म। जी।
तो मैंने अपने भाई मोहित मोहित को फ़ोन किया कि मोहित तू बुलेट निकाल और आ जा यार, मंडी हाउस जाना है।
हम्म। अच्छा, अपने गांव से वहीं से?
हाँ, मेरा मेरा भाई है, ताऊ का लड़का है मेरे।
हम्म। जी।
तो वो आया, हम लोग गए, हम रिसेप्शन पे पहुँचे, तो उन्होंने बोला हाँ मैडम, तब तो भाषा भी वैसी वाली थी ठेठ जो है अक्खड़ वाला था सीन उस वक्त।
हम्म। हम्म।
तो कि मैडम एक्टर बनना ज़रा फॉर्म दे दीजिए। तो उन्होंने फॉर्म दिया, मैंने कितने सौ रुपये दे दिए।
हाँ। हम्म।
और कहाँ कहाँ लगेगा उनकी हमें।
हम्म।
सो वो बड़ी स्माइल करके वो देखा, उसने थोड़ा सा गुस्सा नहीं किया, स्माइल करके उन्होंने बोला आपके पास क्या है सर?
हम्म।
कि मैं तो अभी जी हाई स्कूल में फेल हुआ हूँ अभी।
हाँ।
कह रहे ये लो फॉर्म वापस दो, ये लो सौ रुपये, और आप ना पाँच साल पहले आ गए हो, यहाँ ग्रेजुएशन <laughs> चाहिए अभी।
<laughs> हाँ, वापिस जाओ। हाँ।
तो एक एक होप हुई थी कि यार यहाँ से एक्टर बनेंगे, यहाँ से चीज़ें करेंगे।
हाँ। और उसमें भी शायद दो, दो चार प्ले में आपने हिस्सा लिया होगा तब।
हाँ नहीं, ये उसके बाद की बाद की जर्नी है, तो तब तो था ही नहीं कुछ।
हाँ। अच्छा।
तो फिर वापस आके लाइब्रेरी आया, तो वहाँ एक दिन पेपर में छपा हुआ था कि यहीं पास में गांधर्व संगीत महाविद्यालय है, जहाँ पर नाटक का मंचन हुआ है, मूठन मंत्र प्रेमचंद जी की कहानी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं पहुँचा वहाँ पे अगले दिन, तो वहाँ वो सब वो उतार रहे थे, डेकोरेशन और वो होता है जो, वो सब उतार रहे थे।
हम्म।
तो बैठे थे टीचर। टीचर का मुझे नहीं पता था उस वक्त कि ये मेरी ज़िंदगी का सबसे अहम आदमी बनने वाला है।
हम्म।
टीचर बैठे थे हेल्दी से, कुछ मतलब चेहरा इतना प्यारा, तेज चेहरे पे और हंसमुख चेहरा, जो पहली बार रहती है उनकी झलक मेरी जो स्मृति में अभी तक अंकित है।
हम्म।
तो मैंने देखा और मैंने बोला कि हाँ जी भाई साहब आप ही कराते हो क्या ये सब?
हाँ।
हाँ जी हमारा ही है।
हाँ।
मैंने कि जी राजेश खन्ना बनना है।
हम्म।
कह रहा भाई राजेश खन्ना तो आपका बाप बना, हम तो एक्टर बना हुआ है।
हम्म।
<laughs> तो हाँ जी उनकी एक्टर नहीं बनना है। तो कह रहा ठीक है पार्क में बैठ जा। तो मैं पार्क में जाकर बैठ गया।
हम्म।
उनको लगा कि कोई आया होगा इधर उधर से, चला जाएगा थोड़ी बहुत देर। तो तीन चार घंटे बाद वो बाहर निकले गेट से स्कूल से।
हम्म।
तो कहा अरे राजेश खन्ना अभी गया नहीं, बैठा है अभी यहीं।
अच्छा।
मैंने कहा आज ही बन के जाऊंगा मैं, उससे पहले नहीं जाना।
हाँ।
ठीक है तो कल से आजा ज्वाइन कर ले। तो वहाँ घुसे, वहाँ ज्वाइन किया, ज्वाइन करके फिर वो सारा थिएटर का सब कुछ शुरू हुआ छोटा छोटा करके। तो फिर जो बड़ा मौका, पहला मौका मुझे मिला, उसमें बड़े भाई साहब एक कहानी थी प्रेमचंद साहब की, तो उसमें मुझे छोटे भाई का किरदार करने का मौका मिला।
हम्म।
वो छोटे भाई का किरदार ने मुझे बड़ा कॉन्फिडेंस और मुझे, मैंने ये एम एम एच कॉलेज था मेरा, वहाँ पे मैंने जब किया ये शो, तो वहाँ जो 500-700 के आसपास की गैदरिंग थी, हज़ार के आसपास शायद था ऑडिटोरियम,
हम्म।
जो सीटियाँ तालियाँ और वो सब जो गूंजती रही मेरे दिमाग में दो चार दिन तक, तो मुझे लगा कि यार मैं राइट पाथ पे हूँ और यही मुझे कंटिन्यू करना है।
मतलब
और अगर मैं इन
सिविल छोड़ने का जो आपका डिसीजन
सात सौ हज़ार आदमी को अगर मैं सेटिस्फाई कर सकता हूँ तो मैं फिर पचास करोड़ लोगों को भी सेटिस्फाई करूँगा अपने अपने।
मतलब इस तालियों की गड़गड़ाहट से आपको ऐसा एहसास हुआ कि जो सिविल की जो तैयारी थी उस छोड़ के आपने इस लाइन में आके।
अब मतलब छोड़ वो इसलिए नहीं सकता था कि उसके बहाने मुझे गाजियाबाद तक जाने दे रहे थे। तो घर वालों के लिए था कि मैं कर रहा हूँ सिविल की तैयारी, बट मैं भाई के लिए भी तो मैं कर रहा हूँ।
अच्छा अच्छा।
तो भाई को भी धीरे धीरे बताया, उनको एक आध नाटक में उन्होंने तो बड़ा सपोर्ट किया, भाई ने भी, पिताजी ने भी, बट आसपास के एक आपका होता है कि आप अपने उनसे कम दूसरे लोगों से ज़्यादा की कमेंटिंग, क्योंकि मेरे यहाँ कोई बना नहीं, आसपास था नहीं कोई भी। तो ये जब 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 आप नई कोशिश करते हो कुछ करने की, तब तब सबके साथ रुकावट आती है, तो मेरे साथ भी आनी थी। तो करते रहे करते रहे, ये सब होता रहा।
हम्म,
उसके बाद दिल्ली मौका मिला दो प्ले करने का भारती शर्मा जी के साथ में, तो वहाँ वहाँ से किया, फिर बॉम्बे का रुख किया।
अच्छा।
इस बीच में दो तीन साल निकल गए, पिक्चरें हैं, सब कुछ है और सब लोगों का सहयोग चल रहा है, जो भी मेरे मित्र हैं, सारे दोस्त हैं।
हम्म।
तो उसके बाद बॉम्बे का रुख किया। सत्यदेव दुबे जी के साथ मैंने वर्कशॉप की, शशि कपूर की बेटी साहब हैं संजना कपूर जी, उनके साथ काम किया। मकरंद देश पांडे साहब के साथ मौका मिला दो प्ले करने का, उनके साथ काम किया। और जब पॉकेट के पैसे ख़त्म होने लगे तो ठीक है भाई, थिएटर में, क्योंकि रंगमंच में ये भारत का दुख है कि यहाँ रंगमंच में पैसा नहीं है, तो ये बड़े मैं मुझे बड़ा खेद है इस चीज़ को लेके कि रंगकर्मी बेचारे इतनी मेहनत करते हैं, सब कुछ करते हैं, सब कुछ मिलता है जीवन में उनको, बट एक थोड़ा सा कुछ किया जाना चाहिए।
पैसा नहीं वाकई। हम्म। हम्म।
ये खैर दूसरी डिबेट है, कभी करेंगे। तो पैसा ख़त्म तो भाई काम करना पड़ेगा। तो उन दिनों फिर ऑडिशन देने चालू किए। तो पहला ब्रेक मुझे मिला सोलह जनवरी 2010 में, मैं बॉम्बे चला गया था। उसके तीन महीने बाद ठीक मुझे तीन से चार महीने छोटा सा एक रोल मिला स्टार वन पे, कोई है आता था। तो ऐसे करके तीन चार साल मुझे छोटे छोटे रोल ही मिलते रहे।
अच्छा।
तो मैं जूझता रहा चीज़ों को लेके, फाइनेंस को लेके। तो फाइनेंस में डॉक्टर रणवीर साहब थे जो थे साथ में, तो उन्होंने मदद की और और दो चार लोग थे जिन्होंने मतलब सपोर्ट किया। तो इस इन, इन, इन सब चीज़ों से मैं जूझता रहा, करता रहा, करता रहा। 2012-13 में सावधान इंडिया आया, तो उसके आने के बाद फिर इन लोगों की थोड़ी ज़रूरत कम हुई और अपने दम पे मैं कमाने लगा कुछ चीज़ें। और सावधान इंडिया एक ऐसा शो था जिसमें मेरे ही शो में मेरा ट्रेलर दिखाया जाता था। इवन लाइफ ओके से बोला गया कि यार इस लड़के को अभी काम अभी हटाओ, क्योंकि सब में यही दिख रहा है, तो इसको थोड़ा ब्रेक दो अभी।
हाँ।
इतने शोज़ मुझे मिले, इतना मौका मिला, मैं बड़ा शुक्रगुजार करता हूँ, मतलब बड़ा शुक्रगुजार हूँ मैं।
साहब लाइफ ओके का भी कि इतने चांस उन्होंने दिए, और उससे जो अब तक रंगमंच में किया था, अब मौका मिला कि एक घंटे आपने टीवी पे कुछ किया तो देख के कि हाँ यार एक घंटे मतलब तुम पिक्चर कर सकते हो, दो तीन घंटे की पिक्चर खींच लोगे आप।
जैसे कि आप सावधान इंडिया में आते थे और आपने यहाँ भी काम किया गाज़ियाबाद में, अपने गांव के आसपास के लोग आपको पहचानते थे, तो लोगों ने कहा नहीं अरे पिंटू
जी। अरे बड़ा सिलसिला चलता था, क्योंकि उसके बाद भी दो हज़ार बारह तेरह में ये सब आना चालू हुआ। उसके बाद पैसे ख़त्म हो गए, मैं वापस आया एक साल के लिए। उसके बाद वापस आके मैंने एक साल वापस जॉब करी कि पैसा इकट्ठा करता हूँ भाई, क्योंकि कहीं कहीं से जो जो ज़रूरत का ज़रूरत थी मुझे, वो ज़रूरत पूरी नहीं हो पा रही थी। वो ज़रूरत से मैं उतना कर पा रहा था कि रेंट दे पा रहा था, लेकिन एक्टर के लिए आप हीरो मतलब जो सब कुछ कर सकता है, वो स्विमिंग भी करनी है आपको, डांस भी करना है, सबकी फीसें अलग हैं, सब चीज़ें अलग हैं, वहाँ रहना खाना वो सब तो उसके तहत रहते रहते मैंने फिर और जॉब करके टाटा इंडिकॉम और एयरटेल में मैंने जॉब की थी उन दिनों पटपड़गंज पे, और एक ओखला में थी। सीपी में मैं मतलब डोर टू डोर जाता था सबको देने के लिए कि ब्रॉडबैंड आया एयरटेल का और ये सब। तो उन दिनों मेरी हेजिटेशन दूर हो गई। कभी कभी गालियाँ भी पड़ती दोपहर में कोई सोया हुआ है तो <laughs> कि यार ये कौन आ गया जगाने के लिए बैल बजाने, तो ऐसा होता था।
अच्छा। होता है।
बट चलो वो सब तैयारी हो रही थी आज के दिन के लिए, सब झिझक खुल रही थी, सारी चीज़ें थी, डॉट डॉट सब कनेक्ट हो गए। तो फिर मैं वापस गया, वापस जाके फिर किया। तो दो हज़ार तेरह में एक कॉल आया मेरे पास, मेरे मित्र का, जो मेरे सीनियर भी थे, अमित बैसोया साहब। तो उन्होंने बोला यार एक ऑडिशन चल रहा है, तू जाके दे, मैं तेरा नंबर दे रहा हूँ किसी को और वो तुझे ऑडिशन के लिए बुलाएगा। मैंने ठीक है भाई। तो मैं गया, जाके ऑडिशन दिया। ऑडिशन बहुत अच्छा गया। ऑडिशन लेके वो आदमी अंदर गया, अंदर से देखता हूँ तो मैं लेके आता है इम्तियाज़ अली साहब सामने से आ रहे हैं। अरे मैंने बाप रे, ये तो इम्तियाज़ अली की पिक्चर है यार, मतलब जिसके आप दीवाने हो और जिसका काम आपने अभी देखा है हाल फिलहाल में, जब we met और rock star super duper hit हुई है, वो जैसे ही सामने आया, अरे बाप रे नर्वस हो गए फिर और ना।
सही बात।
तो आके उन्होंने बातचीत करा कि प्रदीप ठीक है एक और करते हैं, वो ऑडिशन दूसरा वाला बहुत बेकार गया जो दोबारा किया, उसमें मज़ा नहीं आया। तो फिर उन्होंने बैठाया, बात करी, हमने थोड़ी देर कंफर्ट हुए, कंफर्ट बाद फिर एक किया तो वो फिर क्लास हुआ। वो साथ के साथ उन्होंने बोल दिया कि ठीक है ये ये रोल आप कर रहे हैं, ये ये रोल आपका हुआ, आप इसकी तैयारी शुरू कर दिया। माउथ एक आती है, माउथ ऑर्गन जो होता है जो बजाने का, तो वो मैंने बजाया, उसकी प्रैक्टिस चालू करी, फिर शूट किया, तो लोगों के सामने आई हाईवे उस वक्त।
जी।
तो उस वक्त फिर मैंने टेक लिया कि अभी टीवी नहीं, अभी सिर्फ फिल्म करेंगे। उसके बाद फिर दो साल वेट करते रहे, जो चाहिए था वो नहीं मिला, जो हाईवे के बाद चाहिए था, जैसा रोल मैं करना चाहता था वो नहीं मिला। तो उसके बाद फिर एक धीरे धीरे संघर्ष बढ़ता गया, दो साल तीन साल, तो कुछ कुछ मिलते रहे।
चीज़ें।
लेकिन आपकी लाइफ में जो एकदम टर्निंग पॉइंट आया था कि हाँ अब ये ज़िंदगी मतलब एकदम पलटी मारी है, जैसे भोकाल टू की बात करें, इस रोल की हम बात करें तो ये कैसे मिला मतलब आपको?
जी। ये एक मेरे मेरे मित्र हैं जय जय भाई, तो उनका कॉल आया मेरे पास में। उन्होंने बोला प्रदीप यार एक रोल है, तुम जाके वहाँ ऑडिशन दे दो जाके भाटी के लिए।
अच्छा।
मैं वहाँ गया, ऑडिशन दे के आ गया। अगले दिन ऑफिस से फ़ोन आया कि आप आ जाइए ऑफिस। मैं पहुँचा ऑफिस, तो उन्होंने ऑडिशन देखा, बात की, जो जो भी टीम में बात रही होगी मुझे ज़्यादा तो पता नहीं, बट उसमें ये डिसाइड हुआ कि इसको वेस्ट नहीं करते, इसको इन्वेस्ट करते हैं। जो परफॉर्मेंस है, जो एक्टर है, जो काम देखा था उन लोगों ने, तो उन्होंने बोला कि यार ठीक है इसको इसमें रखते हैं डेढा ब्रदर्स में। बट दुखद बात ये थी अपने लिए कि जिसका भाई का बड़ा भाई बनना था, जिस भाई का जो भी मतलब कमाल का आदमी है सिद्धांत कपूर, और बिल्कुल भाई की तरह है, बड़ा है, लेकिन अब मैं छोटे जैसे ट्रीट करता हूँ क्योंकि वो आदत हो गई है पिक्चर के साथ शूट करते करते, और वो my dear आदमी है और बहुत प्यार करता है मेरे से भी, और मैं भाई से बहुत प्यार करता हूँ, तो बहुत सपोर्ट भी किया उस आदमी ने मुझे। तो शूट करती बार भी नहीं मुझे एहसास होने दिया कि वो इतने बड़े सेलिब्रिटी का बेटा और इतना बड़ा एक्टर है खुद भी, और उस परिवेश से आते। तो उनके अब वो मुझसे पहले ही कुछ बड़े हैं, उनसे बड़ा बनना है, प्लस बताया कि ये पहलवान है, अब पहलवानी कभी की नहीं, अब ये कि ये कैसे हो यार।
हम्म। हम्म।
तो मैंने एक मेरे दोस्त है राजेश भाटी, उनको कॉल किया कि यार पहलवानी करनी है भाई, कैसे होगा देख ज़रा, सेटअप बनाओ।
हम्म।
तो उसने अखाड़ा खुदवा दिया। एक अरुण भाटी नाम का व्यक्ति है, मतलब धर्म भाई को कॉल किया, धर्म भाई ने बोला कि मैं इंतजाम करता हूँ। तो फिर अरुण भाटी जी को बोला ट्रेन करने के लिए, तो उन्होंने मुझे फिर ट्रेन किया अच्छे से। उसके बाद हम लोग शूट किया पहला सीजन।
हम्म।
शूट के बाद आपके सामने काम आया।
ये अ, मैं जो देख रहा हूँ इस फिल्म को, तो उसमें जो डेढा brother हैं, उसे देख के लगता है कितना ख़तरनाक आदमी रहा होगा ये।
जी।
तो ये कैसे पता चला कि आपको?
हाँ, ये राइटर राइटर की मदद से एक्चुअली अगर मैं नवनीत सिकेरा साहब का अगर रोल कर रहा होता तो शायद मेरे पास एक मौका था कि मैं गया, उनसे जाके बैठा, उनके साथ बातचीत करी उनके साथ, क्योंकि वो जीवित हैं, उनके साथ बात कर सकते हो, समझ सकते हो, वो बता सकते हैं। मैं जो किरदार कर रहा हूँ इतने खौफनाक और इतने मतलब इस तरीके के आदमी थे, तो जितना जानकारी मैं वहाँ से जुटा सकता था फ़ोन पे मैंने जुटाई लोगों से, बट मेरी जो मदद करी राइटर जय भाई ने बड़ी मदद करी इसमें।
अच्छा।
उन्होंने सब कुछ रिसर्च मैक्सिमम करके रखा था किरदार के बारे में, तो मुझे बड़ी बड़ी बहुत ज़्यादा मदद हुई राइटर और डायरेक्टर से, जतिन वागले जी से।
ओके। उसका अ, आप कोई डायलॉग सुनाएंगे? जैसे क्या मैं फर्स्ट मूवी में देख रहा हूँ शायद कि आप या सेकंड में है कि अपनी बीवी से कहते हैं आप कि सारे उत्तर प्रदेश की पुलिस पूरे पीछे लग जाएगी।
जी। हाँ, वो पहले वाले का तो वो बड़ा वायरल हुआ था कि यूपी की पुलिस पीछे लग जाएगी, संभाल लेगी तू, है वो उसके मतलब अपने साले का रिवेंज लेना था।
हाँ।
तो वो पहली सीरीज़ का फ़ायदा ये था कि शौकीन के कंधे पे जिम्मेदारी थी और जो अपना हीरो है उसके कंधे पे थी।
हम्म।
हालांकि मैंने जो शो किया, मैं अपने आप को हीरो मान के ये शो मैंने सेकंड लीड किया, क्योंकि मेरे इधर के जो लोग हैं वो हीरो ही विलन है, विलन ही हीरो है।
आपने अपनी फिल्म ये वाली भोकाल टू अपने आप से देखी नहीं देखी खुद ने?
खुद से देख चुका हूँ जी, और मेरा मैं दो बार देख चुका हूँ। जितने भी मेरे दोस्त आते हैं वो जब भी आते चला देते तो देखते रहते हैं, तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है आजकल।
जैसे कि मुझे गुस्सा आया कि ये मरता क्यों नहीं।
<laughs> तो ये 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 खासियत है, या ये कह लो ये मेरे तीन साल वसूल हो गए।
अच्छा।
प्रेम चोपड़ा साहब का एक किस्सा था कि उन्होंने एक रोल किया जो मैं सुनता था पहले टीवी पे इंटरव्यू वगैरह में, तो ये तो फिर तो मतलब मेरा वसूल ही हो गया अगर आपको ऐसा फील हुआ है।
हाँ। हम्म, जी।
तो उनको बड़े वो कहीं निकले तो उनको जूते चप्पल पड़ने लगे जो रोल उन्होंने किया।
हाँ।
अब वो जाके डायरेक्टर को, यार ये कैसा रोल दे दिया मुझे, लोग जूते चप्पल टमाटर मार रहे हैं। कह रहा ठीक है भाई तेरी निकल गई है, मतलब जो तुझे दिया था वो लोगों तक पहुंच चुका है काम।
जैसे शक्ति कपूर जी के बारे में कहते हैं कि तो इज्जत ही लूटनी, इज्जत ही लूटते हैं।
तो नहीं वो देखिए देखिए मेरे लिए मैं ये बड़ी अच्छी बात है कि जो बात मैं कहना चाहता हूँ वो लोगों तक पहुंची, लेकिन सी जितने आ, ये मेरे लिए किरदार है मात्र, ये किरदार है। दूसरा किरदार मुझे अगर नवनीत नवनीत सिकेरा का मिलेगा वो भी मैं करूँगा, या आगे मेरी एक फिल्म आ रही है पॉजिटिव एज ए हीरो, तो शायद वो किरदार आप देखें तो बोलेंगे यार कितने स्वीट हो आप, कितने प्यारे लग रहे हो, कितने डिसेंट हो आप, बिल्कुल सॉफ्ट और एकदम कभी हृदय वाले आदमी हो, कितना अच्छा रोमांस है। तो जैसा जैसा मिलता जाएगा वैसे वैसे करता जाऊँगा। ये पहला है। और मेरे लिए चैलेंज है कि कैसे इस चीज़ को तोड़ के मुझे दूसरी चीज़ खड़ी करनी है अभी, क्योंकि इसकी छाप जो है लोगों पे जो असर है वो आपके सामने है या जनता के सामने।
अभी वैसे ये जो रोल आपने जिया है, मैं तो वाकई आपका फ़ैन हो गया हूँ और मेरे जैसे लाखों करोड़ों लोग हैं जो आपके फ़ैन हो गए हैं।
जी।
जिन्होंने नहीं देखी है वो फिल्म ज़रूर देखें, तभी पता चलेगा कि ये कितना ख़तरनाक <laughs> व्यक्ति के पास मैं बैठा हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये किरदार कितना खतरनाक है, मैं तो बड़ा बड़ा प्यारा आदमी हूँ, ये किरदार कितना खतरनाक है और सेम टाइम कितना दिलेर है, कितने कलर है इस रोल में, ये कितना रोमांटिक भी है पत्नी के लिए, कितना जिम्मेदार है और वर्चस्व कितना कायम करता है और भाई के प्रति कितना प्यार है। ये आपको ये सब देखेंगे तो आप देखिएगा और देख के कमेंट जरूर करिएगा इंस्टाग्राम या यूट्यूब लिंक पे कहीं पे भी।
वैसे कोई डायलॉग सुनाएंगे आप उस फिल्म का कोई भी अगर या अब आपको पूरा देखा है मैंने तो ना, आप ही बताइए ना, मतलब मैं एक, एक, एक,
आपने देखा है? कौन सा सुनना चाहते हैं फिर बताइए। लाइनें तो बहुत है जो आजकल आजकल जो
कोई भी जो आपकी जो सबसे सबसे प्यारा आपको लगा हो कि हाँ यार ये।
नहीं मुझे तो सारे प्यारे, देखिए आप अपने बच्चे के बारे में मेरे तो सारे वैसे हैं कि मैं तो जिया हूँ उनके साथ में, एक एक लाइन एक एक सेंटेंस, बल्कि जहाँ मैं बोला नहीं हूँ वो भी मेरे लिए मोहब्बत वाली चीज़ है। तो आजकल जो ट्रेंड में है आजकल तो वो है कि अरे पहलवान कौन है तू बता दे, घर में घुस के मारूंगा, बीप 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 बीप।
अभी जैसे अगर फिल्म इंडस्ट्री की हम बात करें, आप और भी आगे काम करेंगे, ऐसे में हमारी बहुत सारी शुभकामना आपके साथ हैं।
जी। जी। बहुत बहुत शुक्रिया।
मतलब किस तरह के रोल हैं, जैसे ये वाला रोल तो मज़े मज़ा आ गया, आगे किस तरह के रोल करना चाहते हैं और किसके साथ काम करना चाहते हैं?
मतलब कुछ काम तो मैं अगेन एंड अगेन जो मेरे राजकुमार हिरानी साहब हैं या मेरे फेवरेट इम्तियाज़ अली साहब हैं, दो तीन डायरेक्टर हैं जो जिनका काम मुझे बड़ा अच्छा लगता है, मतलब तिग्मांशु धूलिया साहब हैं और संजय लीला भंसाली जी, तो इन सब के साथ काम करना है, बैक टू बैक काम करना है। बस मैं इस लायक हो जाऊं कि मैं इनके आसपास पहुंच सकूं, जो ये चुनने के लिए आए, आगे हाथ बढ़ाएं। तो ये जो किरदार है जिस तरीके से हिट हुआ है, तो हलचल तो हर जगह है। और एक जो इनमें से मैंने नाम लिया है उनका फ़ोन भी आ चुका है कि चलो करते हैं कुछ।
तो आगे आपके सामने कोई बड़ी फिल्म का ऑफर वगैरह आया हो?
हम्म, एक है जो मैं अभी बात कर रहा हूँ कि एक फ़ोन आ चुका है ऑलरेडी, तो उसके डिसीजन बस आना है, मतलब मुझे लेना है कुछ बीच में, बस बाद पेपर वर्क चल रहा है। एंड दो चार स्क्रिप्टें आई हुई हैं अभी जो मैं पढ़ रहा हूँ और मुझे जवाब देना है अभी कि कौन सी करनी है कौन सी नहीं करनी।
तो ये वेब सीरीज़ या वैसी फिल्म?
ये फिल्म है, दो दो फिल्म है और तीन वेब सीरीज है।
ओके।
जी।
तो आगे आप युवाओं को क्या संदेश देना चाहेंगे जो अपने सपने देखते हैं?
यार युवाओं को सिर्फ मैं एक संदेश देना चाहता हूँ भी, जो भी इस फील्ड में आए, जिस पे जिसको भी इस फील्ड में आना है, तो वो एटलीस्ट डिक्शन बिल्कुल क्लियर करके आए, क्योंकि जो मुझे अवरोध लगा अपने बारे में भी, क्योंकि मैं उस क्षेत्र से आता हूँ जहाँ टाइम को टाइम बोलते हैं और टेस्ट को टेस्ट बोलते हैं और मेन को मैन बोलते हैं, तो ये सब समझने में नुक्ते का प्रॉब्लम और ये सब में मुझे बड़ा टाइम गया और अभी भी कभी कभी कहीं कहीं हो जाती हैं चीज़ें, बट डिक्शन ज़रूर क्लियर डिक्शन ज़रूर क्लियर करके आए। एंड uh, वापस लेते हैं एक बार, डिक्शन ज़रूर क्लियर करके आए। और uh, इस uh, इस फील्ड में कोई भी शॉर्टकट नहीं है, शॉर्टकट है तो बहुत शॉर्ट टाइम के लिए। हार से परेशान ना हो, कई बार होती है, और सफल होने के लिए विफल होना बड़ा ज़रूरी है। जब तक आप हारोगे नहीं तो जीत का मज़ा नहीं चखोगे। और बिल्कुल परेशान नहीं होना है, क्योंकि मेहनत करोगे तो मेहनत करने वाला इंसान एक दिन में कामयाब नहीं होता, लेकिन एक दिन होता ज़रूर है। तो मेहनत करते रहिएगा।
जिस तरह से हम नल से पानी खींचते हैं तो नल का हिस्सा जो होता है बाहर निकला हुआ वो ढाई या तीन फुट के आसपास होता है, लेकिन जो पानी खींचने की असली ताकत होती है वो ज़मीन के अंदर सत्तर अस्सी फुट एक पाइप दबा होता है, उसी से वो पानी खींचता है। तो इससे ये पता चलता है कि एक नल जो छोटा सा हमें दिख रहा है उसके पीछे बहुत सारी मेहनत है। ठीक वैसे ही इस इंडस्ट्री में दस बारह साल नहीं बल्कि बहुत सारी तपस्या की है और आज प्रदीप नागर जी को करोड़ों लोग यूं ही मतलब प्यार नहीं कर रहे हैं, इनकी मेहनत जो रंग लेके आ रही है। और शॉर्टकट के बारे में आपको बता ही दिया है प्रदीप जी ने कि शॉर्टकट कुछ भी नहीं होता है, जो भी काम करो पूरी ईमानदारी से करें, पूरी शिद्दत के साथ करें, कामयाबी दौड़ के पीछे आएगी आपके। दोस्तों ये इंटरव्यू आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा, और ये फिल्म आपने नहीं देखी है भौकाल टू तो ज़रूर देखिएगा, और फर्स्ट पार्ट देखेंगे तभी आपको सेकंड में मज़ा आएगा। एम एक्स प्लेयर पे ईजिली फ्री में देख सकते हैं, इसका कोई आपको चार्ज भी नहीं देना पड़ेगा। आप अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।